नमस्काय स्वागत आपका नियुद्वर्ल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पार्गुत्याभी शाटे की पहली साधिरा बस दो महीने दू थी जब मेज़ा पिकुती शार्का टॉंठिया निदेश्ट के लिए अपने प्रांग यह अच्छावर कर दिये थे वो पुल्वामा हमले को अंजाम देने बाले आतंकियों का पीछा करते हुए वीस खंचे लंगे चले ओपरेशन में बीड कती को प्रांग खबर आई तो उनकी पतनी निकेता कौल बिखर चुकी थी अगले छे महीनों में उन्होंने किसी तरह खुद को समारा वो बिखरे टुकरे समेटे और तैक हिया कि मेजर विभूती की दिराशत को आपे बढ़ाएंगी भारतिय सेना में शामिल होंगी मेजर विभूती को गए दोस्त साल पूच चुकी है और अब निकेता को और भारतिय सेना में लग्टिनेंट बन चुकी है उन्होंने पार्सिंग और परेट की आखरी अप्चारिता ही पूरी कर दी देखें के रिपोर्ट निकेता MBA ग्रेजुएट हैं और मल्टिनाशनल कंपनी में काम कर चुकी है उन्हें चुनाई के ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकैडमी में ट्रेनिंग मिली है वहीं उनकी पासिंग आउट परेट भी हुई सेना के ये टेकनिकल बिंग में बतौर अप निकेता लेफटिनेंट काम करेंगी उत्री कमान के प्रमोक लेफटिनेंट जर्नल वाईके जोशी ने अपने हातों से निकेता की युनिपॉर्म पर स्टार लगाए ऐसा अकसर नहीं होता क्योंकि आम तौप माता पिता अपने अफसर बेटे बेटियों की वर्दी पर सितारे लगाते हैं निकेता कॉल उने एक सो सरसट पूरुश और 31 महिला कैंडिडेट्स में से एक हैं जो आफिसर्स बने हैं पच्पन राश्ट्रिय राइफल्स में तैनाथ मेजर डोंडियाल उन चार लोगों में शामिल थे जो कुलबामा हमले के तीन दिन बाद 17 परवरी 2019 को आतंकियों का पीछा करते हुए वीर कती को प्राप्त हुए उस समय उनके उम्र 30 साल थी उस उपरेशन में जैशे मुहमद का एक टॉप आतंकी मारा गया मेजर डोंडियाल को मन्नो प्रांच शौर्वेच चक्र मिला अपने पती को विदाई देते समय निकिता का एक वीडियो खूब फारल हुआ था अपने किता कह रही थी कि तुमने मुझे प्यार किया मगर तुमने देश्ट से कहीं ज्यादा प्यार किया मैं तुम्हें अपनी आखरी सास तक प्यार करूँगे सितंबर 2019 में निकिता ने शॉर्ट सर्वेस कमिशन के लिए एक सैनक की विद्वा थी इसलिए उम्रिसीमा में रियायत दी गई पिछरे साल फरवरे में अपने पती की पेहली बर्सी पर निकिता कॉल ने पताय था कि उनकी सास वैसाद सब्रोज के इस पैसले में अहम भूह का निभाई है मेजर डॉंडियाल की पत्नी के साथ ही उनकी मां दादी और बेहनों का रो रो कर पुरा हाल था निकिता ने जब खुद को समाला खुद ही शव्यात्रा की अगवाई की उन्होंने कहा जो चले गए उनसे को सीखे दुनिया में जो शहदत देते हैं उनसे सीखना चाहिए शहिद को अंतिम विदाई देते वक्त पाकिस्तान बिरोदी नारे लगे साथ ही लोगों ने भारत माता की जैके नारे लगाए थे शहिद मेजर विबूति कुमार डॉन्डियाल ने आठ साल पहले 2011 में आर्मी जौैन की ति मेजर डॉन्डियाल और निकिता की शाधी शहदत से 10 महीने पहले हुई थी शहदत के समय निकिता 8 महीने की गर्वति भी ती उस वक्त निकिताने कहा था कि मैं अपने पती के पूचिश और थांचली मिलेगी आज वो सपना सच्छ हो गया जब सेना में उनकी विदिवत जॉइनिंग हो गई प्योरो रिपोर्ट नीज वरल इंडिया निकिता को ने एसी मिसाल पेश की है जिसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है वहीं उनके सस्रवार वाले और निकिता के परिवार वाले भी अपनी बीठी के इस पैसले से भी खथ हुश हैं उनका कहना है कि बेटे की शहादत के बार नेकिता के सेना जॉइन करने पर वो गर्वित हैं और वो जरूर अपना और देश का नाम रॉशन करेंगी फिलाल के लिए इतना ही आप देखते रहें जिसको अलेजिया